नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। आज अपन पढ़ेंगे Dairy Technician से रिलेटेड नेक्स्ट पॉइंट। ठीक है, Dairy Technician से रिलेटेड कुछ क्लासेज अपन ऑलरेडी ले चुके हैं। अब उसका जो सिलेबस दिया गया है RCDF के द्वारा, मैक्सिमम पॉइंट्स अपन कवर कर चुके हैं, परंतु अभी भी कुछ पॉइंट्स बाकी हैं जिनको अपने को अभी देखना है। ठीक है, तो आज की क्लास रहेगी अपनी Dairy Technician से रिलेटेड मिल्क प्रोसेसिंग के पॉइंट पर। ठीक है, Dairy Technician की एक प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने चैनल पे, जिन लोगों ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं वहाँ पे जाइए और उनको देखिए, वो बहुत ही यूज़फुल है अपनी एग्ज़ाम के लिए। उसके अलावा राजस्थान का जो जीके है कला संस्कृति, वो भी अपने सिलेबस में दिया गया है, तो उसकी भी कुछ क्लासेज हो चुकी है, उनके वीडियो भी राजस्थान कला संस्कृति के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पे डाले हुए हैं। तो इन वीडियो को देखिए और अपनी एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कीजिए। आज का अपना टॉपिक रहेगा मिल्क प्रोसेसिंग। तो देखिए, मिल्क के बारे में अपन काफ़ी कुछ पहले पढ़ चुके हैं। आज की क्लास में अपन पढ़ना चाहेंगे मिल्क प्रोसेसिंग क्या होती है। ठीक है, दूध का जो प्रसंस्करण है वो कैसे करते हैं, इसके बारे में अपन पढ़ेंगे आज। तो देखिए, सबसे पहले मिल्क प्रोसेसिंग का क्या मतलब है कि दूध है, ठीक है, दूध कहाँ से आया अपने पास? गाय से आया। ठीक है, कहाँ से आ रहा है दूध? गाय से। मतलब जो भी दूध देने वाले जानवर हैं उनमें अपन क्या मान रहे हैं, गाय से इंगित कर रहे हैं उन सबको। ठीक है, गाय से अपने को दूध मिला, दूध कहाँ पे पहुँचा? फिर कलेक्शन पॉइंट पे पहुँचा। कलेक्शन पॉइंट बने होते हैं गाँवों में जहाँ पे दूध संकलित होता है। ठीक है, संकलन केंद्र जिसे बोलते हैं, जहाँ पे गांव वाले जो पशुपालक हैं वो दूध लाके डालते हैं, संकलन केंद्र। इस संकलन केंद्र से फिर दूध कहाँ जाता है? डेयरी प्लांट पर। देखिए, गाय से अपने को मिला दूध, दूध को अपन ने कहाँ पहुँचाया? संकलन केंद्र पे। कलेक्शन पॉइंट जो गांव में बने होते हैं वहाँ पे क्या होता है, पशुपालक या दुग्ध उत्पादक जो होता है वो दूध को लेके कलेक्शन पॉइंट पे जाता है, जहाँ पे उसका दूध कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद ये दूध कहाँ पहुँचता है? डेयरी प्लांट पे पहुँचता है। डेयरी प्लांट पे पहुँचने के बाद यहाँ से क्या होता है, इसकी प्रोसेसिंग होगी। ठीक है, प्रोसेसिंग होती है और अपने को क्या मार्केट में मिल्क अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, ये कहाँ पहुँचा दिया जाता है? मार्केट में, पैकेट्स में या पैकेजिंग करके मार्केट्स में पहुँचा दिया जाता है। अब यहाँ पे मार्केट में अपने को दूध भी मिलता है, अलग-अलग प्रकार के दूध उत्पाद होते हैं। ठीक है, जैसे बटर हो गया, पनीर हो गया, आइसक्रीम हो गई, विभिन्न प्रकार के मिल्क प्रोडक्ट्स हैं, फ्लेवर्ड मिल्क हो गया, ये सब अपने को कहाँ उपलब्ध मिलते हैं? मार्केट में। अब गाय से लेके मार्केट तक मिल्क प्रोडक्ट पहुँचने में क्या-क्या प्रोसेसिंग होती है उनके बारे में अपने को पढ़ना है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, बहुत ही बड़ा पॉइंट है ये, जहाँ से अपने एग्जाम में कई क्वेश्चन मिलेंगे अपने को।
तो देखिए अपना मोटो क्या है, अपन क्या पढ़ना चाह रहे हैं कि गाय से जो दूध निकल रहा है वो आइसक्रीम बनके या कुल्फ़ी बनके या बटर बनके मार्केट में कैसे पहुंच रहा है, इसकी कहानी अपने को पढ़नी है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए दूध के यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में स्टेप्स देखें अपन, कौन-कौन से स्टेप्स हैं उनकी बात करें तो सबसे पहले तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक गाय रखनी पड़ेगी, गाय को क्या खिलाना पड़ेगा, चारा खिलाना पड़ेगा, गाय का पालन करना पड़ेगा। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या बोल दिया मैंने, गाय का पालन बोल दिया। दूसरा क्या रख सकते हैं स्टेप अपन इसमें, harvesting of milk, harvesting of milk यानी गाय से दूध निकालना पड़ेगा। ठीक है, दुग्ध देने की अवस्था में हो सक होनी चाहिए वो गाय, उससे अपन ने क्या किया, दूध निकाला। अब इस दूध को क्या किया अपन ने, कलेक्ट करके, कलेक्शन Of Milk, दूध निकाला उसको कलेक्ट किया। ठीक है, या मैं क्या बोल सकता हूँ, स्टोरेज Of Milk. ठीक है, दूध निकाल के अपन ने क्या कर लिया, उसको स्टोर कर लिया। अब इस स्टोर्ड मिल्क को अपन कहाँ पहुँचा देंगे, डेयरी प्लांट पर। ठीक है, ये क्या बोल सकता हूँ मैं इसको, नेक्स्ट स्टेप क्या लूँगा इसमें मैं, transportation of milk. Transportation of जो कलेक्टेड मिल्क था गाय से, उसको क्या कर रहे हैं अपन, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, ट्रांसपोर्ट करके कहाँ पहुँचा रहे हैं, डेयरी प्लांट पर पहुँचा रहे हैं। अब ट्रांसपोर्ट होके मिल्क कहाँ पहुँच गया, डेयरी प्लांट पे। उसके बाद कौन सा स्टेप आता है उसमें, quality control. Quality control, quality control की भी एक क्लास अपन ले चुके हैं। ठीक है, क्वालिटी कंट्रोल में देखिए क्या होता है, या मैं इसको डायरेक्टली ऐसे बोल दूँ, लेबोरेटरी टेस्ट्स होते हैं। दूध की विभिन्न प्रकार की जो प्रयोगशाला की जांचें होती है वो की जाती है कि दूध कंज्यूम करने के लायक है या नहीं है। ठीक है, ये सब कहाँ आएंगे अपने क्वालिटी कंट्रोल में। ये जो स्टेप्स मैं समझा रहा हूँ इनको समझने की कोशिश करना, इससे अपने दिमाग में क्या होगा, एक पिक्चर सेट होगी, उस पिक्चर को अपन देखते जाएंगे और वो अपना टॉपिक कवर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, अब इसमें क्वालिटी कंट्रोल के बाद क्या होगा, प्रोसेसिंग Of Milk होगी। ठीक है, क्वालिटी कंट्रोल या अपन ने उसकी क्वालिटी चेक कर ली, विभिन्न जांच कर ली है, उसके बाद में अपने को मिला कि ये दूध कंज्यूम करने के लायक है, ठीक है, सही है, क्वालिटी सही है इसकी, तो फिर क्या करना पड़ेगा, उसको अपन प्रोसेसिंग में डाल देंगे, प्रोसेसिंग Of Milk बोल देंगे नेक्स्ट स्टेप। इसके बाद में क्या हो जाएगा, प्रोसेसिंग करने के बाद क्या करना है अपने को, उसकी पैकेजिंग करनी है। ठीक है, packaging of milk and supply to market.
पैकेज कर लिया, पैकेजिंग कर ली, उसके बाद क्या कर देंगे, सप्लाई टू मार्केट, मार्केट में उसकी सप्लाई कर दी जाएगी, ठीक है। जो भी मिल्क है या मिल्क प्रोडक्ट है उसकी, ठीक है, प्रोसेसिंग से पता लगेगा वो कि अपने को कौन सा प्रोडक्ट बनाना है, ठीक है। मिल्क प्रोडक्ट्स कौन से होते हैं ये भी अपन एक क्लास ले चुके हैं ऑलरेडी, वहाँ जाके वो वीडियो देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो ये कुछ स्टेप्स बनाए हैं मैंने किसके लिए, मिल्क प्रोडक्शन से संबंधित, ठीक है, मिल्क की प्रोसेसिंग में कौन कौन से स्टेप्स होते हैं। अब देखिए अपने काम का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसमें, प्रोसेसिंग Of Milk, ठीक है। बाकी ये जो भी पॉइंट्स हैं उनके बारे में अपन थोड़ा बहुत आइडिया ले चुके हैं, पहले कुछ क्लासेस ले चुके हैं, ठीक है। आज की अपनी क्लास क्या है, मिल्क प्रोसेसिंग, ठीक है। तो उसमें क्या पढ़ेंगे अपन, प्रोसेसिंग Of Milk पढ़ेंगे, ठीक है। तो प्रोसेसिंग Of Milk को देखिए, तो देखिए क्या पढ़ेंगे इसमें। अपन ने क्या किया, एनिमल से यानी गाय की बात कर रहे हैं अपन, तो गाय से क्या किया, दूध निकाला, ठीक है, दूध निकालना। गाय से दूध निकालने के पश्चात क्या किया अपन ने, उसको कैन में डाला, ठीक है, समझने की कोशिश करना इसको। गाय से दूध निकाला गया, उसको कैन में डाला गया, फिर कहाँ ले गए अपन उसको, कलेक्शन पॉइंट पर, कलेक्शन पॉइंट, ठीक है। गाँव में जो छोटी छोटे पॉइंट्स बने होते हैं डेयरी के, वहाँ पे अपन ने दूध को ले गए और वहाँ पे क्या होगा, उसका कलेक्शन कर लिया जाएगा। अब कलेक्शन करते टाइम क्या क्या प्रोसेस होते हैं उसमें देखिए, कलेक्शन में क्या क्या होंगे, एक तो क्या करेगा वो उसका वेट बैलेंस, ठीक है, वजन देखेगा दूध कितना है, ठीक है। दूसरा क्या देखता है उसमें वो फैट परसेंटेज, दूध का फैट परसेंटेज देखता है। तीसरा क्या देखता है वो अपीयरेंस, ठीक है। विलेज लेवल की बात कर रहे हैं अपन, बहुत छोटे लेवल पे, तो वहाँ पे केवल यही चीज़ें देखी जाती है, इसके ज़्यादा वहाँ पे कुछ नहीं देखा जाता। इसके बाद में क्या करते हैं अपन, और क्या देखते हैं यहाँ पे, किसी प्रकार का अडल्ट्रेशन तो नहीं है, यानी दूध में किसी प्रकार की कोई मिलावट तो नहीं है, ये सब चीज़ें देखी जाती है कलेक्शन पॉइंट पे। कलेक्शन पॉइंट पे जब दूध कलेक्ट हो गया, फिर क्या किया जाएगा इसको, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन के तहत कहाँ पहुँचा दिया जाएगा, डेयरी प्लांट पर, डेयरी प्लांट पर पहुँच गया, ठीक है। देखिए गाय से दूध कहाँ पहुँच गया, डेयरी प्लांट पर। अब ट्रांसपोर्टेशन में अपने को क्या-क्या ध्यान रखना होता है मिल्क ट्रांसपोर्टेशन में, कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन का टाइम है वो मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। यानी दूध जो कलेक्ट किया गया है डेयरी पॉइंट पर, वहाँ से डेयरी प्लांट पर वो कम से कम समय में पहुँचना चाहिए।
ऐसा क्यों है कि जितने कम समय में वो पहुंचेगा मिल्क स्पॉइलेज उतना ही कम होगा, यानी दूध की क्वालिटी में खराबी जो होनी है वो कम से कम हो। इसके लिए क्या चाहिए अपने को कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन का रूट अपन फिक्स करते हैं कि गाड़ी ऐसे जाएगी, ऐसे होते हुए ऐसे आएगी, तो ये जो ट्रांसपोर्टेशन रूट है वो क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, छोटे से छोटा होना चाहिए और अधिक से अधिक पॉइंट वो कवर करे। जो डेयरी पॉइंट्स हैं वो अधिक से अधिक डेयरी पॉइंट कवर करना, अधिक से अधिक डेयरी पॉइंट कवर हो जाए और कम से कम उसमें टाइम लगे, ठीक है। तो ये पॉइंट इसमें अपने को ध्यान रखना होता है ट्रांसपोर्टेशन में। नेक्स्ट पॉइंट, अब देखिए डेयरी प्लांट पर जब दूध पहुंच गया, अब इसमें क्या होगा। तो डेयरी प्लांट पर पहुंचने के बाद देखिए डेयरी प्लांट की बात कर रहे हैं अपन, तो सबसे पहले दूध कहाँ जाएगा, रिसेप्शन डोक। रिसेप्शन डोक किसे कहा अपन ने, देखिए दूध जो डेयरी पॉइंट से कलेक्ट हुआ वो किस में रखा अपन ने, कोई भी ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल है, जैसे पिकअप मान ले अपन, दूध रख कैन रख दिया अपन ने गाड़ी में, अब गाड़ी कहाँ पहुँच गई, डेयरी प्लांट पे। अब डेयरी प्लांट पर गाड़ी को लगाकर अपन क्या करेंगे, उससे कैन उतारेंगे डेयरी प्लांट पर, ठीक है। अब डेयरी प्लांट पर जहाँ पे कैन उतारे जा रहे हैं उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, रिसेप्शन डोक, ठीक है, जहाँ पे दूध के कैन रिसीव किए जा रहे हैं। तो अब इस रिसेप्शन डोक की हाइट कितनी होनी चाहिए, उस गाड़ी के लेवल की होनी चाहिए, ताकि आसानी से वो मिल्क कैंस उतारे जा सके या रिसीव किए जा सके। अब रिसेप्शन डोक पर जब मिल्क आ गया तो क्या क्या होता है, देखिए रिसेप्शन डोक पर आने के बाद क्या क्या किया जाएगा, उसमें वही उसका वेट किया जाएगा, मेजरमेंट किया जाएगा, ठीक है, मेजरमेंट्स, कितना दूध है, ठीक है, कितना वज़न है उसका, ठीक है, कितने कैन हैं, जो भी क्राइटेरिया होता है उसके तहत उनका मेजरमेंट्स किया जाता है। उसके बाद में क्या होता है, उसमें क्वालिटी कंट्रोल के लिए प्लेटफॉर्म टेस्ट बोल दूं मैं डायरेक्ट, ठीक है, प्लेटफॉर्म टेस्ट, प्लेटफॉर्म टेस्ट पढ़ चुके हैं अपन ऑलरेडी, ठीक है। प्लेटफॉर्म टेस्ट क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं, क्या क्या देखा जाता है, देखिए रिवाइज करते हैं अपन। प्लेटफॉर्म टेस्ट किसे कहते हैं अपन, जहाँ पे रिसेप्शन डॉक होता है डेयरी पॉइंट का, वहाँ पे दूध के पहुँचते ही सबसे पहले क्या किया जाता है, प्लेटफॉर्म टेस्ट किया जाता है, ठीक है। इन प्लेटफॉर्म जो टेस्ट होते हैं उसमें क्या क्या देखा जाता है, देखिए सबसे पहले दूध की गंध हो गई, ठीक है, दूध का कलर हो गया, दूध का अपीयरेंस हो गया, ठीक है, दूध का टेस्ट हो गया, दूध का टेस्ट हो गया, फ्लेवर हो गया, ठीक है, ये सारे किसमें आते हैं? प्लेटफॉर्म टेस्ट में आते हैं। इसके अलावा क्या क्या चेक किया जाता है? दूध की अम्लता कितनी है, दूध की विशिष्ट घनत्व कितना है, स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है, एसिडिटी कितनी होती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे चेक की जाएगी। लैक्टोमीटर रीडिंग क्या है, ब्यूटायरोमीटर रीडिंग क्या है, ये सब अपन पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। तो इन सब चीज़ों को चेक किया जाएगा रिसेप्शन डॉक पे। अब इस रिसेप्शन डॉक पे जब एक पॉइंट लगा, स्टोरेज टैंक होता है रिसेप्शन डॉक पर, एक स्टोरेज टैंक होता है टेम्परेरी स्टोरेज के लिए, उसे क्या बोलते हैं? डंप टैंक। क्या बोलते हैं उसको? डंप टैंक। यानी रिसेप्शन डॉक पे दूध आ गया, वेट हो गया, मेजरमेंट्स हो गए, उसके प्लेटफॉर्म टेस्ट हो गए, जो भी टेस्ट करने थे दूध के सारे हो गए, जो भी रिकॉर्डिंग है वो कर ली अपन ने। एक पॉइंट क्या होता है इसमें? रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग का मतलब क्या है? ये जो सारा कारनामा किया है अपन ने वो किसमें लिखना पड़ेगा अपने को? रिकॉर्ड्स में, यानी रजिस्टर में लिख लिया या कंप्यूटर में अपन उसकी एंट्री कर लेंगे कि इस गाड़ी में, इस रूट वाली इस गाड़ी में इतना दूध आया है, उसके मेजरमेंट्स यही हैं, ठीक है, जो भी रीडिंग्स आई अपने पास, ये रिकॉर्डिंग कर ली। अब क्या करेंगे, जो भी कैंस है उनको एक टैंक होता है उसके अंदर खाली किया जाता है, उस टैंक को क्या बोलते हैं? डंप टैंक। ये किसके लिए होता है? टेम्पोरेरी स्टोरेज, ठीक है, Of Milk, जो अपन ने क्या किया है, रिसीव किया है, रिसीव्ड मिल्क। कैन जो भी आए रिसेप्शन डॉक पे वो किसमें खाली कर दिए? डंप टैंक में खाली करते जा रहे हैं अपन एक एक करके। अब इस डंप टैंक में क्या होता है, ये पाइप के माध्यम से जुड़ा होता है चिलर से। चिलर, देखिए चिलर क्या होता है, चिलर एक उपकरण है जो दूध को ठंडा करता है, चिलिंग करता है। चिलिंग करने वाला उपकरण क्या कहलाता है? चिलर कहलाता है। अब इस चिलर की सहायता से दूध क्या हो जाएगा, कूलिंग होगी दूध की, ठीक है, मिल्क की क्या हो गई, कूलिंग होगी। कूलिंग होने के बाद में क्या हो जाता है, ये दूध कहाँ चला जाएगा, स्टोरेज टैंक में। कहाँ चला गया दूध, स्टोरेज टैंक में आ गया, ठीक है। स्टोरेज टैंक की कैपेसिटी डेयरी प्लांट के अकॉर्डिंग वेरी कर सकती है, 2000 लीटर से 10000 लीटर तक का होता है ये स्टोरेज टैंक। इसमें क्या किया, दूध को स्टोर कर लिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए डेयरी प्लांट पे जो दूध आ गया वो कहाँ पहुँच गया, स्टोरेज टैंक में। अब दूध की जो चिलिंग की जाती है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चिलिंग जो होती है दूध की वो कितने टेम्परेचर पर की जाती है, चार डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, ये याद रखना है अपने को। चार डिग्री सेंटीग्रेड तक दूध को ठंडा किया जाता है। फिर उसके बाद में क्या है, स्टोरेज टैंक में उसको स्टोर कर लिया अपन ने। तो ये सामान्य सा प्रोसेस होता है डेयरी प्लांट पे दूध पहुँचने के बाद। अब इस स्टोरेज टैंक में जो मिल्क है, इसको आगे किसमें डाला जाएगा? प्रोसेसिंग में डाला जाएगा। ठीक है, क्या बोल रहा हूँ मैं? स्टोरेज टैंक का जो दूध है उसको क्या करेंगे अपन, आगे प्रोसेसिंग में डालेंगे। अब ये प्रोसेसिंग किस पे डिपेंड करेगी कि अपने को उस मिल्क से कौन सा मिल्क प्रोडक्ट चाहिए। ठीक है, टोन्ड मिल्क चाहिए, डबल टोन्ड मिल्क चाहिए, स्किम मिल्क चाहिए, मिल्क पाउडर चाहिए, वे चाहिए, प्रोटीन चाहिए, मिल्क केसिन प्रोटीन पाउडर चाहिए, फ्लेवर्ड मिल्क चाहिए, आइसक्रीम चाहिए, बटर चाहिए, पनीर चाहिए, खोवा चाहिए, जो भी डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं अलग अलग, उनके अकॉर्डिंग क्या होगी, ये प्रोसेसिंग चेंज होगी। परंतु ये जो कॉमन प्रोसेसिंग होती है वो आज अपन ने पढ़ी है। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और अच्छे से इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्लासेज में अपन क्या पढ़ेंगे, मिल्क प्रोसेसिंग के बारे में, जो डेयरी प्रोडक्ट्स है उनके अकॉर्डिंग मिल्क प्रोसेसिंग कैसे कैसे वेरी करती है। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही है। उसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेज ऑलरेडी हो चुकी है। जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जो नया वीडियो बने वो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। दूसरा पॉइंट है कि जो लोग अभी तक पुराने वीडियो नहीं देख पाए हैं वो लोग उस पूरी प्लेलिस्ट को जाके देखिए, वहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो अपने को क्लियर होगी तभी आगे की क्लासेज अपने समझ में आएगी। ठीक है, धन्यवाद।